जब उसकी आंखें खुलती है तब वह देखता है कि वह एक टापू पर है। उस टापू पर वह चारों तरफ देखता है, लेकिन वहां दूर दूर तक कोई नहीं होता। वहां नारियल के पेड़ होते हैं, पहाड़ होते हैं, लेकिन उसे उस टापू पर कोई इंसान नहीं दिखता। वह जोर जोर से आवाजें भी लगाता है, लेकिन इसका भी कोई फायदा नहीं होता। तभी उसके पास एक नारियल गिरता है। अब क्योंकि उसको पानी की जरूरत है और वहां समंदर का पानी नहीं पी सकता, तो उसके पास पानी का एक ही ओन ऑप्शन है और वह है नारियल पानी। वह बहुत सारे कच्चे नारियल इकट्ठे कर लेता है, लेकिन नारियल को फाड़ना इतना आसान नहीं होता। इसमें उसे बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, लेकिन फाइनली वह नारियल में से छेद करके पानी पीना सीख जाता है। अब उसके पास पानी पीने के लिए नारियल है। अब उसे यहां पर रहते हुए बहुत दिन हो जाते हैं और वह यहां पर रहना भी धीरे धीरे सीख रहा होता है। इसी के साथ वह अपनी भूख मिटाने के लिए मछली मारना भी सीख रहा होता है। वह एक लकड़ी से मछली को मारने की कोशिश करता है, लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिलती।